जो भाई सीटी वाले हैं उन बलकांगे फोन अलग-अलग तरीके थे फेस्बुक पर भी ट्वीटर पर भी शिद्धे भी फोन आवा हैं मैसेज भी आवा है अग भाई जो सीटी के बालक नहीं पर रिजल्ट भी नहीं आए लेकिन वे बालक दुखी हो रहे हैं इसरकार की पो भी शुन लियो इस बात ने और मुख्य मंत्री जी आप भी शुन लियो जानता है इस बात ने यह जो सीटी हम पिछले एक साल ते इस बात पर रोला मत आ रहे थे प्रोटेस्ट कर रहे थे आवाज उठा रहे थे अग यो सीटी होना चीए अब यो सीटी करवा दिया बहुत बड़िया बात अब सीटी होते गया लेकिन अब यह इनने पॉलसी निकाल लिया एक सीटी में हम सीरफ चार गुणा लेंगे मेरे ख्याल में यह यह बात है चार गुणा लेंगे करीब ये माननो गुरूप CD के करीब 10 लाख बालक तो जरूर देंगे पेपर देलिया बलकान पेपर इस मैं कहरें चार गुणा चार गुणा क्यों हो भाई पूरे देश में जहां पे भी इस तरह एक्जाम लिया जाता तो चार गुणा थोड़ी है पंदरा पंदरा पीस पीस गुणा लिया जा है एक्जामपल के लिए मैं बताओं जो मेरे को मेरे साथी ने ने पता जो CDT वाड़े बालक है और रेजल्ट आणते हैं पहले हैं जम ने गदर मचा दिया मुख्या मंद्री जी आपको अगर समझ नहीं है तो कम तकम भलका ता पूछ लो किसे एक्सपर्ट ता पूछ लो दो लाग बालक का अगर इसको क्वालिफाई करेंगे विकेंसी निकलेंगी हजार तो सरकार इंट्रू देगी बुलाओगी दूसरे टेस्ट के लिए सिर्फ चार अजार तो दो लाग बालक जब क्वालिफाई करेंगे तो एक लाग च्छनमाईजार बालक की तिजावेंगे ये बतादो मुख्यमंत्री जी खट्र साब आप ये बताओ एक सिद्धी बात पूरे अरियाना के जो बालक सीटी के बालक हैं वे पूछ रहें आपसे ये कोण सार उलकाण दिया वई अग चार गुणा देंगे चार गुणा क्यू देंगे चार गुणा और पिर चार गुणा देने जाए तो कुवालिफ आईगा क्या लेना देना आगा मन नभी गुणे टेस्ट दे रखें हैं पड़ा लखें हूं पिएच्डी कर रहे हैं तीने में कर रहे हैं तो मुख्या मंतरी जी आप ये बात क्यों नहीं आपको जो अधिकारी हैं वो क्यों नहीं समझा पारे इस बात को अग जो सीटी का एक्जाम है वो सीटी वाले जो बालक हैं मालो लो लाख करेंगे दो लाख करेंगे पेपर पास उनको क्यों नहीं मौका देरे तो दोस्तो ये मैं आपको बताऊं कि ये जो सरकार ये काम कर रही है मुख्या मंतरी जी देखो बालक सडकां पर जो बालक पड़निया हैं अपने एक्जाम की त्यारी करा हैं तुमने मुश्कल ते था ये विकेंसी निकल लिनी एक साल हो गया हमने भी पात कहतें जी तेरे विकेंसी निकाल दो। लाख लक लिकेंसी तो तुम खुद करें हो आग दो लाख लक लिएंशी कलई हैं पूरे अरियाना में अलग अलग डिपार्डमेंट में अकेले एजुकेशन डेपार्टमेंट में करीब 40-50 जार विकेंसी खाली है अरियाना पुलिस में 25 जार विकेंसी है पूरे अरियाना में गुन्डा करती हो रही है वो अरियाना पुलिस आले हुए बिचारा एक सपाई पाच आदमिया काम करना लाग रहा है उन्ना पूरे अरियाना में अलग अलग डेपार्टमेंट के अंदर करीब 2 लाख विकेंसी खाली है यह जो सरकार की रिपोर्ट है तो उन्ना पूर्टी क्यों ना करते हैं साना ना क्या ही बाट देखा है दोजार चुनाओ की बात ने दोजार चोबीस के चुनाओ की बात देखोगे बेरोजगारी नुक्रारा सब भारी शबत भारी चीज अगर है तो वह बिरोजगारी है तो सरफ सीटी क्वाली फाइनेचर में क्या प्रोलम है यह बताओ मने और जब दो लाग विकेंशी खाली हैं खटर शाब क्या समस्य आपको ये तो बता हो और हमने ना पूछो किसे एक्सपर्ट तो पूछ लो पड़ा लगा कोई तो हुआ सरकार में दसमी फैल बना रहा क्या सक्षिया मंत्री जो और रहा गे कोई लेक्षरार गे लिए कोई टेपार्टमेंट हाँ बीस लाग वाला को वेरोजगार है मुख्यमंत्री जी कहते थे ना ना जूत बोला है पूरे देश में टोप है आ पारियाना में ब्रोजगारी में यह बताओ मुख्यमंत्री जी पूछे सब्सक्राइब अरियाना के अंदर जो बेरोजगार हैं वह बेरोजगारी कारण है इस अरियाना का जो क्राइम हो रहा है वह बेरोजगारी कारण है जो नसा फेल रहा है किसे किसे इंजेक्शन किसी किसी दवाई आ रही है जवान जवान बालक वे इसे इसे नसे करके मनना लाग रही है सरम नहीं आती मुख्या मंद्री जी कैकी लएको ठी में बैटके सोजाओ हो कैके लोग चून कागस हो जाओ हो लोगा ना रोट्टी भी ना मिल रही और जो बालक लाइबरिया में पढ़ पढ़ेगा चसमे चटगे बाल उटगे उनके सारा गे सुशाइट करन लाग रहे हैं मैं तक इस अपर्टी में नहीं मेरा कोई लेना देना नहीं मन ने कोई राज निती नहीं आज तक मैं कुछ नहीं कर रहा ना मैं तक जिसा एक नौरमल सामाने का आम आदमी हो है उसा हूँ मैं भी लेकिन मुख्यमंत्री जी आप इस बात को क्यो नहीं समझ रहे इस कम बिरता को क्यों नहीं समझ रहे अक हरियाना के अंदर जो बिरोजगार बालक है जो बिरोजगारी का एक इशू है बेरुजगारी के इशू के साथ नसा जोड़ा हुआ है उसके साथ क्राइम जोड़ा हुआ है दो तिन साल में मुश्किल से दो तिन साल के अंदर मुश्किल से इस बात यह स्रीटी होया है मुश्किल से अब आप एक बात बता हो इतनी मतला मुश्किल से पिप कि उसने दो तो तीन तिन साल तक है यह दमाग ते कटो अख फाश्ची का जाएं पाश्ची खाना का काम हो गया मरना निये दोस्तो अपने घर को देखना, अपने प्रिवार, अपने माँ, बाप, बाई, बेन, यार, दोस्त, रिष्टेदार है या मरण की मत छोचियो मैं आज इसलिए लाईव आया हूँ कि बहुत छे फोन मेरे दोरे इतने डिप्रेशन के आये वालकांगे इसलिए मैं ये लाईव आयार मनने इसलिए ये बतानी जुरूरी है आप लोगों को मरण की मत सोचियो मेरे बाई जो भी सरकार करे है करन दो लड़ाई लड़ो सड़क पा उतर के लड़ाई लड़ाई लड़न की मत रखो मरण दे कुछ नहीं होगा कोई नहीं बुच्छ जी सरकार आपके घर परिवार आले तो की होंगे कुछ चेतर एक सुनील सर्मा नाम के बाला करने जिसका लिस्ट में नाम आ रहा था लेकिन उसके बाद उसका लिस्ट नहीं दिखाई ईपी पी जी गी और उसने सुसाइड कर लिया उसकी बीवी प्रेगनेंट अब सोच के देखो दोस्तो अर ये मुख्य मंद्री जी डूब गया मरजा अगर थोड़ी बहुत भी सरमा इस सिस्टम को इस सरकार को और इस सीम को कह रहा हूं उम्हें यह बाते तो जिम्हें दार कुण इसमोत का अर जब वो ईपी बी जी दे रहा ख्या था और जब उपर दे इडिवलू एस हो गया और यह एज़ी पेज़ी उसके पास चकर काटते रहे है यह अपना जो एजुकेशन डेपार्टमेंट है उसमें जाकर चकर काटते रहे लेकिन कोई नी सुण दा और कोई-कोई फरकनी बढ़ता है किस से गये किस से कोई फरकनी पढ़ता है जो बालक है वो सुसाइड कर गया सारे नहीं बताऊ हमे जितने भी सीटी वाड़े है जितने भी क्नालू पाले है किस्ता नेता इमानने की जरूत नहीं है किस्ता ये सारे में बैठने की जरूत नहीं है कदे नहीं सोचो कोई नेता हुगा कोई नविंजा इंदा हुगा फ़ाना हुगा किसा इबाट देखने ही जरूत नहीं है कोई आवत आओ सवागत करो नहीं आवत अपने दम पलड़ाई लड़ो मेरे भाई ओ ना बैठे रहो तम नियुए तो बइए ता तम ने देखना है और बाकी इने के दल्ले सरकार के दल्ले इसके चम्चे इसके एजेंट बहुत आउंगे इस सरकार के दल्ले एजेंट चमचे बोट आँगे उनको जवाब दिया रो बड़ी आड़ा चुम मत बैठे अगरो मैं बताऊं धारते मेरे पास अज़े एक वो आ रहा था अगपंड़त करेंगे मुख्या मंत्री का समानर है ठेके दारो नकलियो अरे सरमानी चीए बेइमानों गटिया लोगो के कर दिया इस मुख्या मंत्री ने अरे मुख्या मंत्री के मैं कर देगा था हम मेंज़े बोल देंगे ये बला ब्रामन समयलन करवाओंगे ब्रामन समयलन मुख्या मंत्री का अरे ठेके दारो अरे दलो अगर इस सरकार ने करवाँ नहीं से लागू थारी डोलीगी जमीनी ख़ाना लाग रिया शरकारे करदवाँ ने डोलीगी जमीनी थारी प्रावर की जमीनी पर कपचा करया दवाँ ने उल्टी इस बाद ने जानते सुन लियो कोई ठेकेदार बने नी कोज़ करेंगा ना बामणागी बक्षा नी जादा पहले हम बता दिया है किसा ये गुलाम नी है बामणी कदे कोई नुश वस्ता होगी निके गुलाम है गुलाम नी है किसा ये अरा मैं केल लाग रहा डेमांड पूरी करेंगा मुख्या मंतरी मैं बोलूगा जाए मुख्या मंतरी मैं पराओंगा उसन मोड करवाओ ता चरी अरा थारी सुन तानी थारी मान तानी थारे को काम नी होते ही सरकार में अबला ब्रामन सम्मेलन करवाएंगे ब्रामन मा कुमर दल्लो और तमने बे सरमो सरमानी चीए एक बालक थारा मर ग्या बहे उड़ कोई और सुनो भाई नोजवानाद बताओं मैं मेरे भाईयो नोजवान ये जितने भी पंड़त है धान राखे हो इस बात का भी किसी के गुलाम मत बढ़ो अगर किसी की गुलामी करोगे न तुमारे को ऐसे इमरना पड़ा फास्ची खाका कमरोगे दान राखे लियो थारी कोई पूछ नी तमने कोई सुडता नी थारी कोई मानता नी जैब बोलनागे बल्या आम करवाँगे ब्रामन माकोंबे करवाँगे मुख्यमांत तुरी का सम्मेलन करवाँ यरता मरे अरे सरमानीचे क्या ये ठेकिदार मनरे रहो तमे ये जितने में नोजवान मेरी बात चुनो अगर बगवान परशुराम को मानते ओर मेरी दोस्तों मेरी बात चुनलियो अपना स्वाब इमान जिन्दा रखो असली बामन वो अब लिदान नियो आर असली बामने असली बामन स्वाब इमान नियो आरे किसा ये जुत्ते नीचाट्टा करे असली ये बात कर रहे हु मैं नकली दुनिया अंडे नकली आया कोई लेना देना को नहां अरे मैं शेरफ यह बताऊं अपने स्वाब इमान नहीं जगा लो अपने स्वाब इमान ते जी लो ना तुमारी ऐसी दुरुगती होगी और इन दल्लों से इन नकली ठेकेतारों से याता समझ जाईयो मेरे वाईयो अरना ते तुमारी वाद रुकती होगी ध्यान राख लियो बगवान पर सुराम का नाम लेने का उसको हक नहीं है जिसके अंदर स्वाब इमान नहीं है जो बलीदान नहीं दे सकता क्ये है बगवान पर सुराम है बगवान परसुराम का मतलब बेरा के है बगवान परसुराम का मतलब है बलीदान सवाब इमान हक के लिए लड़ाई ये है बगवान परसुराम का नाम है और ये है बगवान परसुराम को मानने वालोगा नकलियों की बात नहीं कर रहा हूं मैं